नमस्कार। इलेक्ट्रॉनिक विषयों में रुचि बढ़ाने और विषय समझ को मजबूत बनाने के लिए शुरू किए गए ShreeDevi Classes यूट्यूब चैनल पर आज हमारे विषय पावर electronics में एक नई वीडियो में बात करते हैं inverter के बारे में। और आज हम शुरुआत करेंगे inverter की बेसिक प्रिंसिपल के बारे में और फिर डिस्कस करेंगे push pull type transistor inverter और Half Bridge और Full Bridge inverters. तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। Inverter एक ऐसा पावर कन्वर्जन circuit या सिस्टम है जिसमें हम डीसी इनपुट देते हैं जो पावर का वोल्टेज रूप भी हो सकता है और करंट रूप भी हो सकता है, और हमें आउटपुट में एसी रूप मिलता है वोल्टेज या करंट के रूप में। तो हम कह सकते हैं कि inverter वैसे इलेक्ट्रॉनिक circuit है जो डीसी इनपुट से एसी आउटपुट देते हैं। अभी ये जो डीसी इनपुट है वो एक केमिकल फॉर्म में बैटरी बैंक हो सकती है जिसमें बहुत सारे सेल series या parallel में लगे हुए हो सकते हैं, और ये जो डीसी इनपुट है वो हमें फोटोवोल्टिक सिस्टम से मिल सकता है जिसमें सेल्स के इंटरकनेक्शन से हमें रिक्वायर्ड वोल्टेज या करंट जनरेट हो जाता है। कई बार हम जो डीसी इनपुट है inverter के लिए वो हमारी मेन एसी सप्लाई को रेक्टिफाई करके पाते हैं और उस रेक्टिफाइड डीसी से वापस inverter ऑपरेशन कर कर एसी बनाते हैं। तो जो हमारा पर्पज होता है वो हमारी एसी सप्लाई की फ्रीक्वेंसी या मैग्नीट्यूड को बदल देना ताकि कोई उपयोगिता बनाई जा सके। एक inverter का जो डीसी सोर्स है वो स्टिफ कहलाएगा अगर इसके वोल्टेज का मैग्नीट्यूड यहाँ आउटपुट में जो एसी आ रही है उसके लोड या circuit के करंट पे डिपेंड ना करे। हमारे वोल्टेज सोर्स जो inverter होते हैं उनमें हम हमेशा एक स्टिफ वोल्टेज सोर्स का इस्तेमाल करते हैं और इनका इस्तेमाल हम अनइंटरप्टेड पावर सप्लाईज में घरों में यूज करते हैं। इसका प्रयोग हम एक वेरिएबल फ्रीक्वेंसी एसी सप्लाई से हमारी एसी मोटरों की स्पीड बदलने के काम में ले सकते हैं। और कुछ ऐसे inverter हैं वो बहुत कम 5 या 10 हर्ट्ज के बीच की फ्रीक्वेंसीज पे induction heating जो लो फ्रीक्वेंसी पे होती है उसके काम आ सकते हैं, या किलो हर्ट्ज के फ्रीक्वेंसी पे हम इसका इस्तेमाल हाई फ्रीक्वेंसी induction heating या मेगा हर्ट्ज के फ्रीक्वेंसी पे हाई फ्रीक्वेंसी dielectric heating पे भी कर सकते हैं। और ये सभी तरह के जो inverters होते हैं इनमें एक स्टिफ वोल्टेज सोर्स का हम इस्तेमाल करते हैं। जो हम घरों में जो कॉमर्शियल inverter यूज करते हैं वो एक बैटरी की इनपुट डीसी सप्लाई का इस्तेमाल करता है और उस डीसी को एसी में बदलकर और हमारे घर के जो उपकरण हैं जो सामान्यतः एसी मेन से चलते हैं उनको बैटरी की सप्लाई से चलने योग्य बना लेता है और हम उसका तब इस्तेमाल करते हैं जब हमारी मेन एसी सप्लाई इंटरप्ट हो जाती है। डीसी से एसी बनाने वाले inverters को हम क्लासिफाई कर सकते हैं कई तरीकों से। एक तरीका हो सकता है कि जो उनका आउटपुट एसी है उसकी वेवफॉर्म कैसी है, वो sinisoidal हो सकती है, तो ऐसे inverter को हम साइन वेव inverter कहते हैं। वो square wave हो सकती है या साइन और स्क्वायर के बीच की क्वाजी स्क्वायर हो सकती है, या हम एक टेक्निक से वेवफॉर्म सुधार सकते हैं और उस टेक्निक को हम PWM टेक्नोलॉजी या पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन टेक्निक्स कह सकते हैं। हम inverter का classification उस आधार पर भी कर सकते हैं कि ये जो स्विचिंग डिवाइस यूज कर रहे हैं वो ट्रांजिस्टर है कि thyristor है कि mosfet का इस्तेमाल किया जा रहा है या आधुनिक IGBTs का यूज किया जा रहा है। हम अलग-अलग फ्रीक्वेंसी और पावर रेटिंग के हिसाब से switch का इस्तेमाल करते हैं। थोड़ा विषय और समझेंगे तो ये बातें और अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी। एक जो inverter का क्लासिफिकेशन है वो लोड का या जो मेरे स्विचिंग डिवाइस है उनका कॉन्फ़िगरेशन हम किस प्रकार का इस्तेमाल करते हैं। अगर लोड कम्यूटेटिंग एलिमेंट के साथ series में हो तो ऐसे inverter को हम series inverter कहते हैं। इसी तरह से लोड और कम्यूटेटिंग एलिमेंट के कनेक्शन से एक inverter parallel inverter कहला सकता है। स्विचिंग डिवाइस एलिमेंट्स का एक कनेक्शन Half Bridge या दूसरा Full Bridge कहला सकता है। तो ये series parallel half bridge full bridge भी एक तरह से classification हो गई। एक बहुत महत्वपूर्ण classification inverter का उसकी इनपुट डीसी सोर्स के हिसाब से है। अगर इनपुट डीसी एक आइडियल voltage सोर्स है स्टिफ, जिसका मान भार या लोड बदलने पे वोल्टेज जो inverter को दी जा रही है इनपुट पर वो कांस्टेंट रहती है, तो ऐसे inverter को हम voltage source inverter कहते हैं। और हम voltage source inverter को काफी डिटेल में आगे पढ़ने वाले हैं। एक inverter को हम current source inverter भी कह सकते हैं अगर इनपुट डीसी सोर्स एक कांस्टेंट करंट का सोर्स हो। आमतौर पे हम एक बहुत बड़ा इंडक्टर इनपुट लाइन में series में लगाकर करंट को कांस्टेंट रख सकते हैं और ऐसे जो हमारे inverters होते हैं उन्हें हम current source inverter कहते हैं। इनके बारे में हम ज्यादा नहीं पढ़ेंगे। हम समझ सकते हैं कि inverter सर्किटरी में भी वोल्टेज मैचिंग के लिए या मैग्नेटिक फ्लक्स वेरिएशन से एसी बनाने के लिए हम एक ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते हैं और ऐसे ट्रांसफार्मर का जो साइज है वो छोटा हो जाएगा अगर हम ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी को बढ़ाएंगे। ध्यान रहे कि अगर हम ज्यादा फ्रीक्वेंसीज पे स्विचिंग ऑपरेशन करते हैं तो हमें जो switch इस्तेमाल करना पड़ता है mosfet या IGBTs, उनकी लागत बढ़ जाती है। सबसे सरल और पुराना जो inverter circuit है वो दो transistor पर आधारित push pull प्रकार का inverter है, जिसमें हम एक npn transistor और एक pnp transistor को कॉमन एमीटर मोड में, आप देखिए कि दोनों के एमीटर कॉमन कर दिए गए हैं और दोनों के बेस भी आपस में कॉमन कर दिए हैं, और इन्हें हम जब push pull मैनर में चलाते हैं तो इन दोनों में से एक एक समय में कंडक्ट करता है। हमने दोनों npn और pnp transistor के एमीटर को भी और बेस को भी कॉमन कर दिया है और एक बाइपोलर डीसी सप्लाई जिसमें सेंटर ग्राउंड पॉइंट है और एक प्लस पोलैरिटी और एक माइनस पोलैरिटी इक्वल अमाउंट की अवेलेबल है, ऐसी three terminal bipolar DC supply को हमने दोनों transistor के कलेक्टर पे कनेक्ट कर दिया है। जो मेरा npn transistor है उसके कलेक्टर को पॉजिटिव और pnp transistor के कलेक्टर को नेगेटिव सप्लाई दे दी है ताकि ये दोनों active मोड में बायस हो जाए। और अब आपने इस एसी सिग्नल को जिस फ्रीक्वेंसी का हमें आउटपुट चाहिए उस फ्रीक्वेंसी का एक छोटा कम पावर का एसी सिग्नल हमने यहाँ बेस circuit में इनपुट के तौर पे दे दिया है और इस सिग्नल के करंट को कंट्रोल करने के लिए यहाँ बेस circuit में हम एक रेजिस्टेंस का भी इस्तेमाल कर रहे हैं और जो आउटपुट एसी हम लेते हैं इस डीसी इनपुट से, वो इस कॉमन एमीटर और ग्राउंड टर्मिनल के बीच में हमने लोड को लगाकर लिया हुआ है। जरा वर्किंग समझते हैं। दोनों ट्रांजिस्टर के बेस पे एक कॉमन एसी इनपुट सिग्नल दिया हुआ है और इस एसी सिग्नल के कारण दोनों में से एक ट्रांजिस्टर सैचुरेशन में और एक कट ऑफ में होगा। अगर इस इनपुट एसी साइकिल की पॉजिटिव हाफ साइकिल चल रही है और बेस को पॉजिटिव सिग्नल मिल रहा है तो आप देखेंगे कि ये जो npn ट्रांजिस्टर है वो तो रिवर्स बायस होगा, कट ऑफ में होगा, और ये जो pnp ट्रांजिस्टर है ये फॉरवर्ड बायस होगा, तो ये कंडक्ट करेगा। और इस एरो की डायरेक्शन के हिसाब से इस बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल और ग्राउंड से होकर लोड में नीले तीर की दिशा में धारा का प्रवाह होगा नीचे वाले pnp ट्रांजिस्टर के द्वारा, और इस समय ऊपर वाला ट्रांजिस्टर कट ऑफ रीजन में है। जब मेरे एसी सिग्नल की नेगेटिव हाफ साइकिल जाएगी, जो पहले कंडक्ट कर रहा है ट्रांजिस्टर उसका emitter base junction reverse bias हो जाएगा और ये कट ऑफ में चला जाएगा, और जो मेरा दूसरा ट्रांजिस्टर है npn वो एमीटर जंक्शन के फॉरवर्ड बायस से और इस बैटरी की मदद से कलेक्टर जंक्शन पहले से रिवर्स बायस है, active मोड में कंडक्ट करने लगेगा। इस लाल तीर की दिशा में बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से करंट का फ्लो ट्रांजिस्टर से होता हुआ लोड में ग्राउंड के थ्रू अपना रास्ता बना देगा। तो आप देख रहे हैं कि लोड में करंट की डायरेक्शन इस एसी सिग्नल की फ्रीक्वेंसी और पोलरिटी बदलने से बदल रही है। और अगर मेरे एक ट्रांजिस्टर का जो ऑपरेशन है वो active मोड में हो रहा है तो जैसा इनपुट सिग्नल होगा वैसा ही आउटपुट सिग्नल मुझे मिल जाएगा। तो अगर मैं यहाँ एक sinisoidal सिग्नल इस्तेमाल करता हूं तो मैं यहाँ एक sinisoidal एसी इनपुट सिग्नल के बराबर फ्रीक्वेंसी की उससे कई गुना ज्यादा पावर की एम्पलीफाइड आउटपुट यहाँ मैं लोड में पा लूंगा। अगर ऑपरेशन के active मोड में ट्रांजिस्टर का बीटा कांस्टेंट रहता है दोनों ट्रांजिस्टर का, तो आप पाएंगे कि जैसा मेरा इनपुट सिग्नल है वैसा ही मेरे पास एम्पलीफाइड आउटपुट सिग्नल आ जाएगा। लेकिन ऐसे जो transistorized circuit है इनके ऑन स्टेट लॉसेस काफी अधिक हैं, इसलिए इन्हें हम ज्यादा पावर की एप्लीकेशंस में इस्तेमाल नहीं करते हैं। मेरे ट्रांजिस्टर एक ही दिशा में धारा वहन करते हैं, जो इनकी एमीटर की जो एरो डायरेक्शन है उसी दिशा में। तो आप देखेंगे कि अल्टरनेटिंग आउटपुट के लिए मुझे एक npn ट्रांजिस्टर के साथ दूसरा pnp ट्रांजिस्टर लेना पड़ेगा और दोनों के परफॉर्मेंस एक समान नहीं है। npn ट्रांजिस्टर ज्यादा बेहतर परफॉर्म करते हैं, pnp उतने बेहतर परफॉर्म नहीं करते। लेकिन हमें इस तरह के Push pull में एक npn के साथ दूसरा pnp ट्रांजिस्टर लेना आवश्यक है। एक npn ट्रांजिस्टर और एक pnp ट्रांजिस्टर के साथ ये जो Push pull प्रकार का जो inverter circuit है जो यहाँ एसी आउटपुट दे रहा है, इसमें कुछ दोष हैं। एक सबसे बड़ा दोष है ये बाइपोलर डीसी सप्लाई की अनिवार्यता, और ये दो सेपरेट सोर्स को आप बैक टू बैक कनेक्ट करके पाते हैं तो एक ही inverter के लिए आपको दो डीसी सोर्स चाहिएंगे। एक और प्रैक्टिकल तरीका हो सकता है कि आप बहुत ज्यादा धारिता के दो समान मान के कैपेसिटर को एक पोटेंशियल डिवाइडर बना के और एक डीसी वोल्टेज को आप आधे आधे मैग्नीट्यूड की दो इस तरह की बाइपोलर सप्लाई में बदल लें, लेकिन ये अन्यथा एक्स्ट्रा कॉस्ट है जो Push pull ट्रांजिस्टर के लिए हमें चाहिएगी। एक दूसरी Demerit के बारे में हमने जिक्र किया था कि जो npn transistor है उसकी वर्किंग pnp से बेहतर है। एक push pull transistor में हमें एक npn transistor के साथ दूसरा pnp transistor इस्तेमाल करना पड़ता है और pnp transistor npn जितना बेहतर परफॉर्म नहीं करता। इसी तरह से अगर switch transistor की बजाय हम mosfet या IGBTs लेते हैं तो हम पाते हैं कि जो एन चैनल mosfet और IGBTs हैं वो पी चैनल काउंटर पार्ट से ज्यादा बेहतर परफॉर्म करते हैं। तो हमारे push pull अरेंजमेंट में दो सिमेट्रिकल प्रकार के switch का इस्तेमाल होना जरूरी है। अगर मैं ये दोनों ट्रांजिस्टर npn लेता हूं तो मैं एक सिग्नल सोर्स से दोनों को push pull मोड में ड्राइव नहीं कर सकता और उस समय मुझे दो सेपरेट आइसोलेटेड ऐसी बेस ड्राइव सिग्नल चाहिएंगे जो एक को अगर active मोड में कंडक्ट कर रहे हैं तो दूसरे को कट ऑफ में रोक के रखें। ऐसे ही एक अरेंजमेंट को जो इस तरह का push pull का एक बेटर फॉर्मेट हो सकता है, उस तरह के inverter को हम Half Bridge inverter कहते हैं। कॉमर्शियली Half Bridge और Full Bridge inverter का इस्तेमाल ज्यादा होता है। जो सबसे सरल प्रकार के Half Bridge inverter circuits हैं उसमें ये एक थ्री टर्मिनल की डीसी सप्लाई है जिसमें ये पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल के बीच में एक, एक मिड पॉइंट भी अवेलेबल है और हमने ये जो दो switch हैं उसे एक स्ट्रिंग के तौर पे इन सप्लाई के साथ लगाया है और जो switch का जो मिड पॉइंट है और जो सप्लाई का मिड पॉइंट है उसके बीच में हमने एसी आउटपुट के लिए लोड लगा देना है और वर्किंग बड़ी आसान है। हम इन दोनों switch में से किसी एक switch को ऑन करेंगे। अगर हम thyristor वन को या यहाँ पर ट्रांजिस्टर या mosfet या IGBT switch लगा है उसे अगर टर्न ऑन करते हैं तो आप पाएंगे कि ये जो ऊपर वाली सप्लाई का जो कनेक्शन है वो लोड के साथ हो गया है और हमारे चित्र में दिखाई गई पोलैरिटी के हिसाब से हमारे लोड में करंट फ्लो होने लग जाएगा। जब हम यहाँ लोड में पहले thyristor के या पहले switch के कंडक्शन से पॉजिटिव हाफ प्राप्त कर रहे हैं तो निर्धारित टाइम पीरियड के बाद हम दूसरे switch को गेट पे ट्रिगरिंग सिग्नल दे देंगे और जैसे ही हम दूसरे thyristor को ट्रिगर सिग्नल देंगे, बाद में हम कभी पढ़ेंगे अगली वीडियो में मकबरे या मकबरे Butford type half bridge inverter circuits में, तो Commutation का एक प्रोसेस होगा और वो पहले thyristor को बंद करके और दूसरे thyristor को चालू करेगा। ध्यान रहे दोनों अगर thyristor एक साथ चालू हो गए तो ये दोनों सप्लाइयां हैं वो डेड शॉर्ट circuit हो जाएगी और वो एक भारी नुकसान हो जाएगा। तो पहला thyristor बंद होने के बाद हमने दूसरे thyristor को ट्रिगरिंग पल्स दी है और जैसे ही हमने ट्रिगरिंग पल्स दी है आप देखेंगे कि ये जो नीचे वाली जो सप्लाई है वो लोड में पहले से उल्टी डायरेक्शन का करंट का फ्लो डायरेक्शन switch T2 के मार्फत बना देगी और ये मेरे लिए सेकेंड हाफ में नेगेटिव हाफ आ जाएगा। फिर मैं इसी thyristor को बंद करके और पहले thyristor को ट्रिगरिंग पल्स देके और दोबारा एक बार पॉजिटिव हाफ सप्लाई का पा लूंगा और हम इस तरह से एक अल्टरनेट square wave आउटपुट पा सकते हैं। एक square wave जो आउटपुट है वो उस तरह के लोड जो रेक्टिफाई करके डीसी इस्तेमाल करते हैं उनके लिए तो उपयुक्त हो सकता था, लेकिन अगर हम किसी sinisoidal एसी सप्लाई के लिए इस तरह के inverter का इस्तेमाल करते हैं तो हम पाते हैं कि इसमें जो फंडामेंटल मेरी स्विचिंग फ्रीक्वेंसी से जो एसी आ रही है उसके साथ एक बहुत डोमिनेटिंग थर्ड हार्मोनिक कंपोनेंट भी यहाँ जैसा ये ब्राउन कलर में रखा हुआ है वो भी यहाँ एग्जिस्ट कर रहा है और ऐसी सप्लाई जिनमें हार्मोनिक कंटेंट ज्यादा है वो कुछ विद्युत उपकरणों के इस्तेमाल में थोड़ी परेशानी पैदा करती है। तो हमें लोड के साथ सेलेक्टिव फिल्टर्स भी लगाने पड़ेंगे या फिर हमें कुछ दूसरी टेक्निक्स इस्तेमाल करनी होगी जिससे कि हम square wave के बजाय sinisoidal आउटपुट वेवफॉर्म प्राप्त कर सकें। थोड़ा आगे जब वीडियोस में हम inverter को और पढ़ेंगे तो ये सब बातें हमारे समझ में आएगी। तीन टर्मिनल की ये जो हमारी डीसी सप्लाई है, जो दो डीसी सप्लाईयों को एक series में जोड़कर बनाई गई है, उसके साथ इस तरह से जो ये जो ये जो दो switch लगाए गए हैं, इन्हें हमें complimentry तरीके से चलाना है और इनमें से एक को एक समय ऑन रखते समय दूसरे का ऑफ हमें एश्योर रखना है। अगर दोनों एक साथ ऑन हो जाएंगे तो ये सप्लाई को डेड शॉर्ट circuit करके और एक भारी नुकसान कर सकते हैं। एक रजिस्टिव भार के लिए जब हम सप्लाई का कनेक्शन बदलते हैं तो धारा स्वतः ही अपने आप बदल जाती है, लेकिन अगर लोड इंडक्टिव हो तो हम पाते हैं कि धारा और विभव में कलांतर हो जाएगा और हम सप्लाई अगर उल्टी भी कर रहे हैं तब भी switch में करंट का प्रवाह होना जरूरी है। तो ऐसी स्थिति में हमें एंटी parallel ये जो फीडबैक diode है इनका प्रयोग करना आवश्यक हो जाएगा, या हमें एक ऐसा switch इस्तेमाल करना होगा जो बाई डायरेक्शनल हो। चांस की बात है कि ज्यादातर हमारे स्विचिंग डिवाइसेज हैं जो इस तरह से स्टिफ वोल्टेज सोर्स के साथ इंडक्टिव लोड पे अगर मैं इस्तेमाल करूंगा तो क्योंकि switch यूनिडायरेक्शनल current कैरी करता है तो धारा और विभव में कलांतर की स्थिति में, इंडक्टिव लोड की स्थिति में हमें ये जो एंटी parallel जो diode है उन्हें इस्तेमाल करना जरूरी है ताकि हमारी जो switch है, चाहे वो thyristor हो या IGBTs हो, वो बाई डायरेक्शनल switch जैसे ऑन ऑफ करने वाले हो जाएं। सबसे सरल प्रकार के और सबसे ज्यादा इस्तेमाल करने वाले inverter circuit full bridge type voltage source inverters हैं, जैसा कि यहाँ एक चित्र में दिखाया हुआ है। ये सिर्फ एक सिंगल डीसी सोर्स का इस्तेमाल करते हैं और चार switch यहाँ हमने Q1, Q2, Q3 और Q4 का हमने इस्तेमाल किया है। और स्विचेस का इस्तेमाल हमें इस तरह से करना है कि Q1 के साथ Q4 एक साथ ऑन होंगे और इसी तरह से Q2 के साथ ये Q3 diagonal pair के साथ switch कंडक्ट करेंगे। हमें इन स्विचेस के पेयर की complimentry स्विचिंग से यहाँ लोड में अल्टरनेटिंग आउटपुट मिल जाएगा। हम हाई फ्रीक्वेंसी और लो पावर के लिए प्रिफरेबली IGBTs स्विचेस का इस्तेमाल करते हैं और अगर ज्यादा पावर की inverter एप्लीकेशंस है तो सबसे पसंदीदा switch thyristor हो सकता है। जब मैंने Q1 और Q4 switch को टर्न ऑन कर रखा है तो आप पाएंगे कि सोर्स से ये जो डीसी करंट है वो डीसी सप्लाई लोड में इस नीले तीर की दिशा से होती हुई Q4 से होती हुई अपना रास्ता पूरा कर लेगी। और हमें जब अल्टरनेटिंग हाफ उल्टी साइकिल चाहिएगी तो हम इन्हें बंद करके, इन स्विचेस को बंद करके और जो दूसरा अल्टरनेट पेयर है मेरा उस switch को ऑन कर देंगे। और जब हम Q3 और Q2 pair को ऑन करेंगे तो ये डीसी सप्लाई की करंट अब Q3 से रास्ता बनाती हुई लोड में आप देखिए लाल तीर की भांति दिशा बदल चुकी है नीले से और Q2 के साथ अपना circuit पूरा कर लेगी। और आप पा रहे हैं कि मेरी मेन सप्लाई से तो switch से डीसी सप्लाई निकल रही है, लेकिन लोड में मुझे अल्टरनेटिंग सप्लाईज मिल रही है। और ये जो सर्किट्स हैं इनके बहुत कुछ पॉपुलर दो मोड हैं, एक मकमरे inverters कहलाते हैं और एक मकबरे बडफोर्ड inverter कहलाते हैं। हमारी अगली वीडियो में हम इनको पढ़ने वाले हैं और उनमें हम thyristor की मदद से डीसी सप्लाई से हम एसी कैसे प्राप्त करते हैं और thyristor का Commutation किस प्रकार होता है वो भी समझेंगे। तो ये कॉमर्शियली सबसे ज़्यादा प्रचलित प्रकार के inverters हैं, bridge type, full bridge type. जो इस प्रकार के full bridge टाइप inverters हैं वो कॉमर्शियली बहुत कामयाब inverters हैं क्योंकि इनकी लागत कम है और परफॉर्मेंस अच्छी है। जब हम switch पेयर Q1 और Q4 को चलाते हैं तो हमें आउटपुट में ये जो पॉजिटिव हाफ है वो आ जाएगा, और जब हम switch पेयर Q3 और Q2 को चलाएंगे तो लोड में करंट की डायरेक्शन बदल जाएगी, सप्लाई की पोलैरिटी बदल जाएगी और हमें ये नेगेटिव हाफ आ जाएगा। और इसी प्रकार हम पाएंगे कि स्विचिंग बदलने से हम पॉजिटिव हाफ और नेगेटिव हाफ क्रम से प्राप्त करते जाएंगे। आप देखिए कि ये जो आउटपुट की वेव फॉर्म है वो एक square wave फॉर्म है और इसमें फंडामेंटल sinisoidal जो नीली रंग रेखा से हमें इंकित हो रहा है उस वेव के साथ साथ एक ट्रिपल हार्मोनिक ये ब्राउन वेव देख रहे हैं वो काफी डोमिनेट करती है। तो जो बहुत हमारे सोफिस्टिकेटेड एसी सप्लाई से चलने वाले जो ज्यादा हार्मोनिक कंटेंट को झेल नहीं सकते उनके लिए तो ये inverter अच्छे नहीं है, लेकिन ऐसे square wave voltage source inverter है जो कम लागत के हैं, इनकी इस्तेमाल हम कम कीमत वाली जो एसी मोटर ड्राइव्स हैं उनमें करते हैं। घर की जो मेरी inverter होती हैं या UPS होते हैं अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, उनमें भी हम इसी तरह के ब्रिज टाइप inverter का इस्तेमाल करते हैं और ये सबसे ज्यादा प्रचलित inverters हैं। हम लोग अपनी अगली वीडियो में ब्रिज inverter के दो फॉर्मेट हैं, एक मकबरे और एक मकबरे बडफोर्ड inverters, उसमें thyristor switch के साथ डीसी से एसी कैसे बनती है और thyristor का Commutation कैसे होता है वो भी समझेंगे। हमें लगता है कि इस inverter की इंट्रोडक्टरी वीडियो से आपकी विषय समझ थोड़ी बनी है और अगली वीडियो से न केवल आपकी विषय समझ सुधरेगी बल्कि परीक्षा में भी ज्यादा अंक लाने में आपको मदद मिलेगी। Have nice time, happy learning.